साउटेशन मीडिया ग्रूप, वाई मीडिया यूएस प्रेजिदेंशल डिबेट के दुरान, डॉनल्ड ट्राम्प और कामिला हारिस के बीच एक तीखी और इंटेंस तकरार देखी गई economy, abortion और immigration जैसे crucial issues पर दोनों candidates ने अपने वचार व्यक्त किये जिससे debate का महौल काफी गरम रहा ट्राम्प ने अपनी economic policies और job creation plans को highlight किया जबकि हारिस ने health care और social issues पर focus किया और abortion rights को लेकर ट्राम्प के stance को criticize किया immigration पर भी दोनों के बीच थोड़े कठोर exchanges होए जहां ट्राम्प ने stricter policies की बात की और हैरिस ने इन policies को unfair और inhuman बताया ये debate ना केवल दोनों candidates के बीच का difference समझाती है बलकि American voters को 2024 के election के लिए important choices देने में भी मदद करेगी